अरे क्या तुम्हें पता है जो कोरोना फैल रहा है ना, इसके बारे में तुलसीदास जी ने ramcharitmanas में पहले से ही बता दिया था। ये हम नहीं कह रहे हैं। इस तरह की बातें सोशल मीडिया पर कई लोग कहते हुए नजर आ रही हैं। लोगों का कहना है ये कोरोना वायरस की चेतावनी ramcharitmanas में पहले से दी जा चुकी है। यहाँ तक कि ramcharitmanas का दोहा लिखा हुआ एक पन्ना भी इन दिनों सोशल मीडिया पर जमकर शेयर किया जा रहा है। चलिए आपको दिखाते हैं वो पन्ना जिस पर ramcharitmanas के कुछ दोहे लिखे हुए हैं। सोशल मीडिया पर जो पन्ना वायरल हो रहा है उसके साथ यूजर ने लिखा है कि रामायण के दोहा नंबर 120 में लिखा है कि जब पृथ्वी पर निंदा बढ़ जाएगी, पाप बढ़ जाएंगे, तब चमगादड़ अवतरित होंगे और चारों तरफ उनसे संबंधित बीमारी फैल जाएगी और लोग मरेंगे। और दोहा नंबर 121 में लिखा है कि एक बीमारी जिसमें नर मरेंगे उसमें सिर्फ एक दवा है, प्रभु भजन, दान और समाधि में रहना, जिसका मतलब Lockdown. अब वो दोहा हम आपको पढ़कर सुना देते हैं जो लिखा हुआ है। सबके निंदा जे जड़ करही ते चमगादुर होई अवतरही। सुनहुता तब मानस रोगा, जिन्हते दुख पावही सब लोगा। मोह सकल ब्याधिन्हि कर मूला, तिन्हते पुनि उपजही बहुसूला। काम बात कफ लोभ अपारा, क्रोध पित्त नित छाती जारा। प्रीति करही जो तिनु भाई, उपजै सन्निपात दुखदाई। विषय मनोरथ दुर्गम नाना, ते सब सूल नाम को जाना। जुगबिधि ज्वर मत्सर अभिबेका, कह लागी कहाँ कुरोग अनेका। एक व्याधि बस नर मरही ए असाधी बहु व्याधि, पीढ़ी सतत जीव कहू सो किमि लहे समाधि। ये वो दोहा है जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसका मतलब ये निकाला जा रहा है कि कोरोना नामक महामारी का मूल स्रोत चमगादड़ पक्षी रहेगा। इसके लक्षण कफ खांसी होंगे, फेफड़ों में एक जाल या आवरण उत्पन्न होगा, इन सब के मिलने से सन्निपात रोग होगा, जिससे लोग बहुत दुख पाएंगे और इस बीमारी से कई लोग मारे जाएंगे। लेकिन हम आपको बता दें कि इस दोहे का गलत अर्थ निकाला जा रहा है। इस दोहे का अर्थ है कि जो मूर्ख मनुष्य सबकी निंदा करते हैं वो चमगादड़ होकर जन्म लेते हैं। वहीं कफ, पित्त और वात ये वो रोग हैं जो मनुष्य में सामान्य रूप से पाए जाते हैं और, और इससे मनुष्य काफ़ी विचलित भी हो जाता है। इसलिए हम फिर वही कहेंगे, ज़रा अफवाहों पर फॉरवर्ड बटन दबाने से पहले एक बार सोच लें और समझदारी से निर्णय लें, अपने घर में रहें और कोरोना के साथ-साथ अफवाहों से भी ज़रा दूर रहें। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.